चल रही है। एक तरफ बीजेपी लंबे समय से जो उंगली उठाती रही है उसे मौका मिल गया है अभिषेक पर आंख जो है वो दिखाने का, और दूसरी तरफ टीएमसी विक्टिम कार्ड खेलकर इसका फायदा उठाने की।
जी बिल्कुल। और एक ये शेल कंपनी के ओनर क्यों लापता हैं, उनके तार किससे जुड़ते हैं, और ये पैसे जो हैं, ये पैसे इसका सोर्स क्या है, सोर्स क्या है, और ये अकाउंट्स जो हैं वो किसी के नाम पर कैसे खुले हो सकते हैं जब तक कि वो व्यक्ति उसके बारे में जानकार ना हो और फिर वो अकाउंट ना खोले जाएं। ये कुछ सवाल हैं जो कि स्तब्ध करने वाले हैं और इसका जवाब कैसे देते हैं रुचिरा जी, कैसे देती हैं मनेका जी और अभिषेक बनर्जी, ये देखना पड़ेगा। अब साफ है कि सीबीआई के एक्शन से बंगाल की चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी थोड़ा सा टेंशन में आ गई हैं। सुबह ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर ममता बनर्जी अपने भतीजे अभिषेक बनर्जी के घर पहुंची। अभिषेक की पत्नी रुजिरा से सीबीआई की पूछताछ से ठीक पहले ममता बनर्जी भतीजे के घर पर शांति निकेतन पहुंच गईं और पांच मिनट रुककर वहां से निकल गईं। सीबीआई की टीम के पहुंचने से ठीक पहले ममता बनर्जी ने पहुंचकर यह संदेश देने की कोशिश की है कि वो हर हालत में परिवार के साथ है। ममता जी का हाथ और साथ परिवार के साथ, और सीबीआई से वो डरने वाली नहीं है। ऐसा तो उन्होंने कल भी कह दिया था कि आपके डराने चमकाने से कुछ नहीं होने वाला, हम डरने वाले नहीं हैं। ममता बनर्जी लगातार केंद्र सरकार पर सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगा रही हैं। घोटाले की जांच अब सीधे सीधे ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी की पत्नी तक पहुंच गई है, लेकिन ममता ये दिखाने में लगी हैं कि उनका परिवार सीबीआई की जांच से डरने वाला नहीं है। हालांकि ममता का सीबीआई की पूछताछ से पहले पहुंचना ये बताता है कि टेंशन कितनी बड़ी हुई है। अमित पांडे हमारे साथ हैं। अमित पांडे वो कहते हैं ना कि कुछ तो गड़बड़ है। अब ये गड़बड़ इसीलिए है क्योंकि जब तक आपके पास कुछ छुपाने के लिए नहीं है आप इस तरह की बात करेंगे ही नहीं। प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या, जो डिपॉजिट स्लिप शुभेंदु अधिकारी ने ट्वीट किए उससे तो कई सारे सवाल खड़े होते हैं। कोई भला आपके नाम का अकाउंट आपकी अनुमति के बिना किसी विदे-, विदेश में कहीं कैसे खोल सकता है?
हाँ जी बिल्कुल, ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका अभिषेक बनर्जी और उनकी पत्नी और उनकी साली को ज़रूर देना होगा, क्योंकि सीबीआई अगर जांच कर रही है, अगर इनको नोटिस भेजती है तो अब सीबीआई ने तथ्य जुटाए होंगे और ऐसा बीजेपी के लोगों का भी कहना है। और जहां तक अब अगर हम सबूत की बात करें, डॉक्यूमेंट्स हैं, इसके अलावा फ़ोन कॉल रिकॉर्ड्स हैं सीबीआई के पास, इसके पास इसके अलावा जगह जगह उन पश्चिम बंगाल में उन जगहों का जिक्र है कोयला खदानों से जहां पर कोयला खदान कोयला की सप्लाई की जाती थी।
हम्म।
तो एक पूरा का पूरा सीबीआई के पास ट्रेल है और वो इनको इनके सामने अभिषेक बनर्जी की साली और उनकी पत्नी के सामने वो पेश कर रही है। तो कलमबद्ध तरीके से, सूचीबद्ध तरीके से सारे बयानों को का आकलन कर रही है सीबीआई और इकट्ठा कर रही है। ये आज और कल की जो पूछताछ है बहुत अहम है, क्योंकि इन्हीं को सीबीआई, इन्हीं बयान को सीबीआई आगे कोर्ट में पेश करेगी और अपना दावा कोर्ट में इस पूरे के पूरे केस को लेकर मजबूत करने की कोशिश करेगी कि हमारी जांच पुख्ता है।
जी जी, अमित और आशिका बने रही हमारे साथ, क्योंकि ममता बनर्जी कोई कच्ची खिलाड़ी नहीं है, तो इनके साथ अगर भिड़ना है तो तैयारी के साथ भिड़ना है, और खासकर करप्शन और तोलाबाजी का अगर आरोप लगाना है तो सबूत साक्ष्य होना बहुत जरूरी है। सीबीआई आज जहां रुचिरा से सवाल पूछ रही है, वहीं कल सीबीआई ने rujira banerjee की बहन मेनका गंभीर से करीब तीन घंटों तक पूछताछ की। अब सीबीआई सूत्रों का दावा है कि मेनका से हुई पूछताछ से जांच एजेंसी संतुष्ट नहीं है। सूत्रों का दावा है कि मेनका गंभीर ने पूछताछ के दौरान सवालों के सही जवाब नहीं दिए। कल मेनका के बाद अब आज अभिषेक बनर्जी की पत्नी रुजिरा से सीबीआई पूछताछ करेगी। सीबीआई सूत्रों के मुताबिक कोयला तस्करी का पैसा फर्जी कंपनियों के जरिए विदेशी खाते में जमा किए जाते थे। फर्जी कंपनियों के जरिए ये पैसे बैंकॉक और लंदन के खाते में जमा होते थे, जिसको लेकर abhishek banerjee की पत्नी और मेनका रडार पर हैं। अमित पांडे के पास फिर चलते हैं और फिर आशिका से भी जुड़ेंगे। कहानी के और स्टोरी के बहुत सारे पहलू हैं। सबसे बड़ी बात अमित ये है कि जो ये शेल कंपनी चलाता था वो गायब है। ये शेल कंपनियां कौन सी थी और इसका लिंक कैसे abhishek banerjee के परिवार से जुड़ता है, ये बड़ी बात है। और सबसे बड़ी बात जो आरोप लगा रही है बीजेपी और खासकर शुभेंदु अधिकारी कि आसनसोल के अनूप मांझी के तार सीधा abhishek banerjee से जुड़ते हैं। ये जो करोड़ों पैसे आए हैं इसका जो स्रोत है, वो जो सोर्स है, वो ये कोयला कांड है।
जी बिल्कुल, शुभेंदु अधिकारी इसी सरकार में रहे हैं और जब वो कुछ तथ्य या कुछ चीज़ों की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है सीबीआई उनको भी अपनी उन गौर करेगी, उन पहलुओं पर गौर करेगी और अपनी पूरी की पूरी तफ्तीश सीबीआई कर रही है। जहां तक इन दोनों कारोबारियों के मोडस ऑपरेंडी का सवाल है आनंद, हम देखेंगे पिछले 12 सालों में 12 सालों में लगातार चाहे कोयला कोयला लेना हो खदान से, चाहे उसका संबंधित एजेंसियों को, संबंधित फैक्ट्रियों को उसकी सप्लाई करना या फिर धन अर्जित करना, ये तीन ऐसे पहलू थे बराबर बदस्तूर जारी थे और कई हजार करोड़ की इनकी संपत्ति बढ़ी थी। बावजूद इसके उस राज्य में वहाँ का स्थानीय प्रशासन और जो पुलिस थी या जो, जो, जो टैक्सिंग एजेंसियां होती हैं प्रदेश की, वो क्यों नहीं कुछ करती, ये बड़ा सवाल है।
हम्म।
और यही इसी को सीबीआई ने अपनी जांच का आधार बनाया है और इसी के इसी के आधार पर सवाल तैयार किया है, नोटिस किया है, पूरा मामला इसी के आधार पर दर्ज किया है, केस शुरू किया है।
जी। जी। अमित आप मेरे साथ बने रहिए, आशिका।